जे डी ए आज अपना स्थापना दिवस मना रहा है। जयपुर विकास प्राधिकरण का तैंतालीसवां स्थापना दिवस आज है। आयुक्त मंजू राजपाल ने मंत्रोच्चार के साथ गणेश पूजन किया और गणेश पूजन के बाद जे डी ए परिसर में आयुक्त ने वृक्षारोपण भी किया। तो आज जे डी ए का तैंतालीसवां स्थापना दिवस है। आयुक्त मंजू राजपाल ने मंत्रोच्चार के साथ गणेश पूजन किया और फिर जे डी ए परिसर में आयुक्त ने वृक्षारोपण भी किया। डीडवाना जिले के खरवालिया गांव से गुजर रही हाईटेंशन लाइन का तार टूटकर गिरने से खेतों की बाड़ में आग लग गई। ग्रामीणों ने तार टूटने की सूचना कल्याणपुर जी एस एस के लाइनमैन को दी और लाइनमैन ने सूचना के बावजूद बिजली नहीं काटी और आग बढ़ती गई। बाद में लाइनमैन ने फोन बंद कर लिया, जिसके बाद ग्रामीणों ने एक व्यक्ति को कल्याणपुर जी एस एस पर भेजकर लाइन बंद करवाई और ग्रामीणों की मदद से आग पर काबू पाया। ग्रामीणों ने लापरवाह विभाग कर्मियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग करते हुए गांव की लटक रही विद्युत लाइन सुधारने की मांग की है। कोटपूतली में आम रास्ते पर रखे ट्रांसफार्मर में अल सुबह तेज धमाके के साथ भीषण आग लग गई। आसपास के लोगों की सूचना पर फायर ब्रिगेड मौके पर पहुंची और आग बुझाई। गनीमत रही कि हादसे में किसी प्रकार की जनहानि नहीं हुई।
ये ले लेना उसको ताला वाली
खबर सीकर के दांतारामगढ़ से है, जहां पर पुलिस ने दुष्कर्म के शातिर आरोपी को गिरफ्तार किया है। आरोपी ने चार महीने पहले एक युवती के साथ दुष्कर्म और सोशल मीडिया पर पीड़िता के फोटो वायरल करने के मामले को अंजाम दिया था। फिलहाल पुलिस आरोपी से कड़ी पूछताछ कर रही है। नगर निगम ग्रेटर की कार्रवाई। मानसरोवर जोन में अवैध एरियल केबल कटिंग को लेकर नगर निगम ने कार्रवाई की है और विद्युत शाखा और विजिलेंस शाखा की ये संयुक्त कार्रवाई। नगर निगम ग्रेटर की कार्रवाई, विद्युत शाखा और विजिलेंस टीम की कार्रवाई। नगर निगम ग्रेटर ने मानसरोवर जोन में अवैध एरियल केबल कटिंग को लेकर कार्रवाई की। विद्युत शाखा और विजिलेंस शाखा की संयुक्त कार्रवाई ये रही। जयपुर से खबर, जहां नगर निगम ग्रेटर की कार्रवाई सामने आई है। मानसरोवर जोन में अवैध एरियल केबल कटिंग को लेकर कार्रवाई।
अजमेर के किशनगढ़ से अब खबर, जहां ऐतिहासिक गुंदोलाव झील एक बार फिर से ओवरफ्लो हुई है। लगातार पानी की आवक होने से झील ओवरफ्लो हुई है और झील की चादर चलने से शहरवासियों में खुशी की लहर है और चादर को देखने के लिए शहरवासी उमड़ पड़े। बहते पानी के साथ युवा अपना फोटोशूट भी करवा रहे हैं। गुंदोलाव झील एक बार फिर से ओवरफ्लो हुई है और इस चादर को देखने के लिए शहरवासी उमड़े हैं। बहते पानी के साथ युवा फोटोशूट भी करवा रहे हैं। जैसलमेर के पोखरण से अब खबर, जहां लोहार के गांव में आकाशीय बिजली गिरी। बिजली गिरने से एक सौ छत्तीस भेड़ों की मौत हो गई और भेड़ों की मौत से पशुपालकों को भारी नुकसान हुआ है। पशुपालकों ने सरकार से आर्थिक मुआवजे की गुहार लगाई है। तो भेड़ों की मौत से पशुपालकों को भारी नुकसान हुआ है और उन्होंने सरकार से आर्थिक मुआवजे की गुहार लगाई है। एक सौ छत्तीस भेड़ों की यहाँ मौत हुई है। जैसलमेर के पोखरण से खबर, आकाशीय बिजली गिरने से एक सौ छत्तीस भेड़ों की मौत हुई है। लोहारकी गांव में आकाशीय बिजली गिरी, पशुपालकों ने मुआवजे की गुहार लगाई है। टोंक के निवाई उपखंड क्षेत्र के कायम नगर में ग्रामीणों ने दौसा कोथून हाईवे पर जाम लगाया। आपको बता दें कि बंशीपुरा से कायम नगर पाँच सौ मीटर रास्ते पर विवाद के कारण सड़क नहीं बनी है, जिसकी वजह से ग्रामीणों को पंद्रह किलोमीटर चक्कर लगाकर हाईवे पर जाना पड़ रहा है। दत्तावास पुलिस ने मौके पर पहुंचकर ग्रामीणों को समझाने का प्रयास किया, लेकिन ग्रामीण तत्काल प्रशासन को मौके पर बुलाकर समाधान करने की मांग कर रहे हैं। बीकानेर के श्री डूंगरगढ़ से अब बड़ी खबर, जहां सरकारी स्वास्थ्य केंद्र की छत गिर गई। प्राथमिक उप स्वास्थ्य केंद्र के लेबर रूम की पट्टियां गिरी। गनीमत रही कि लेबर रूम में कोई मरीज और डॉक्टर उस दौरान नहीं था। पास के कमरे में होने की वजह से डॉक्टर का बचाव हो गया। बिल्डिंग पूरी तरह से जर्जर थी और इस वजह से यह हादसा हुआ। श्री डूंगरगढ़ के केव गांव की पूरी घटना है, जहां सरकारी स्वास्थ्य केंद्र की छत गिर गई।
चील के गांव का ही वाला पेड़ है।
अब नहीं है तेरे पास। एक आई थी और चला मेरे पास दुकान पे।
ये बिल्डिंग पूरी जर्जर थी, जिसकी वजह से यह हादसा हुआ। सरकारी स्वास्थ्य केंद्र की छत गिर गई। गनीमत रही कि उस दौरान कोई डॉक्टर या मरीज वहां मौजूद नहीं था।
वाली
और अब अजमेर के पिसांगन से बड़ी खबर, जहां साबरमती नदी की रपट पर बहाव तेज हुआ। सेठन दरवाजा स्थित रपट पर करीब डेढ़ फीट बहाव और तेज बहाव के कारण रपट टूटने लगी। तेज बहाव के कारण नदी किनारे कांवड़िए भी अटक गए। साथ ही निचली बस्तियां पानी भरने से जलमग्न हो गई। ग्राम पंचायत प्रशासन जे सी बी से निकासी में जुटा है। और अब अजमेर के किशनगढ़ से खबर, जहां जिले में भारी बारिश का अलर्ट है। अराई क्षेत्र में हालात बिगड़ गए हैं। गोठियाना सहित एक दर्जन से अधिक गांव में तालाब के ऊपर से पानी बह रहा है। खासीर पंचायत के श्रीरामपुरा गांव में एक मकान ढहने से महिला की भी मौत हो गई। सांदोलिया गांव में मकान ढहने से बकरियां मरने की भी सूचना मिल रही है। तहसीलदार सुमन गुर्जर, पुलिस प्रशासन गोठियाना पहुंचा है। साथ ही एस डी आर एफ की टीम भी गोठियाना के लिए रवाना हुई है। केंद्रीय मंत्री और सांसद भागीरथ चौधरी, साथ ही विधायक विकास चौधरी ने दूरभाष से जानकारी ली, फोन पर जानकारी ली गई। मंत्री भागीरथ चौधरी ने जिला कलेक्टर और एस डी एम को आवश्यक कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। तो गोठियाना सहित कासीर पंचायत के श्रीरामपुरा गांव में मकान ढहने से बकरियां मरने की जानकारी। सांदोलिया गांव में भी मकान ढहने से तहसीलदार सुमन गुर्जर और पुलिस प्रशासन गोठियाना पहुंचा। एस डी आर एफ की टीम भी गोठियाना के लिए रवाना हुई। केंद्रीय मंत्री सांसद भागीरथ चौधरी, विधायक विकास चौधरी ने फोन पर जानकारी ली। मंत्री भागीरथ चौधरी ने जिला कलेक्टर और एस डी एम को कार्रवाई करने के भी निर्देश दिए।
और रेंडर भी बहुत स्लो हो रहा है उसका।
अभी पीएचएम अभी तक नहीं आई,
मैं क्या कह रहा हूँ, एक बहुत स्लो जा रहा है, बहुत स्लो।
बताओ
ये नहीं, वैसे पढ़ा दूंगा डायरेक्ट ना, ठीक डायरेक्ट वो करके पढ़ा लूँ टॉप ऑफ
देखो, देख लो एक बार।
पीजीएम से नहीं पढ़वा अरे पीजीएम से पढ़वा
तो शो ही नहीं कर रही यार।
और इसी बीच एक और बड़ी खबर का रुख करेंगे। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है दूदू के फागी से। ये बड़ी खबर,
कर देना इसके बाद वाइंड अप।
बुकनी में ग्रामीणों ने सरकारी स्कूल पर ताला जड़ दिया। ये बड़ी खबर,
जीत राम के गाँव में
स्कूल भवन की मरम्मत की मांग को लेकर ये ताला जड़ा गया है। ग्रामीणों में रोष व्याप्त है।
जो
जीर्ण शीर्ण स्कूल भवन जर्जर होने से अभिभावकों में डर का माहौल है और प्रदेश भर से ऐसी कई तस्वीरें भी सामने आ रही हैं जहां जर्जर दीवारें गिर जाती हैं। ऐसे में अभिभावक काफी आक्रोशित हैं और प्रशासन को अवगत करवाया, लेकिन कोई सुध नहीं ली गई। बारिश के चलते स्कूल की छत भी टपक रही है।
चेक कर
गुस्साए ग्रामीणों ने अनिश्चितकालीन के लिए स्कूल पर तालेबंदी की है।
नहीं है, खाली तो नहीं है।
फागी के बुकनी गांव के राजकीय प्राथमिक विद्यालय का ये पूरा मामला है।
हाँ।